बोला सच्चे दरबार की जय, बोल सियापत रामचंद्र की जय। भाइयों लावों धोक जने, आज काज बड़ मोय, राम आज काज बड़ मोय। सुने सरोस बोले तो बट वीर अधीर न होय। सियापत रामचंद्र पद जय, शरणम शंकर हरिओम जय जय Siyaram. उसने कहा कि हे भाइयों, धोखा न लाना अर्थात मरने से न घबराना, आज मेरा बड़ा भारी काम है। यह सुनकर सब योद्धा बड़े जोश के साथ बोल उठे कि हे वीर, अधीर मत हो। तो राम प्रताप नाथ बल तोरे, करहे कटको बेनो बट बेनु गोरे। जीवत पाओ न पाछे धरई, रुंड मुंड मय मेदिन करही। हे नाथ, श्री रामचंद्र जी के प्रताप से और आपके बल से हम लोग भरत की सेना को बिना वीर और बिना घोड़े की कर देंगे। एक एक वीर और एक एक घोड़े को मार डालेंगे। जीते जी पीछे पांव नहीं रखेंगे। पृथ्वी को रुंड मुंड मई कर देंगे, सिरों और धड़ों से छा देंगे। तो दीखन नाथ बल टोरुलू, कहे बजाओ जो जाओ ढोलू। इतना कहत छींक भई बाए, कहे सगुने अन खेत सुआए। निषाद राज ने वीरों का बढ़िया दल देखकर कहा कि जुझाऊ लड़ाई का ढोल बजाओ। इतना कहते ही बाईं ओर छींक हुई। शकुन विचार करने वालों ने कहा कि खेत सुंदर है, जीत होगी। बूढ़ एको कह सकुन विचारी, भरत मेले अन होई रारी। राम भरत मनावन जाई, सगुन कहे असवे ग्रहु नाई।
एक बूढ़े ने सगुर विचार कर कहा कि भरत से मिल लीजिए, उनसे लड़ाई नहीं होगी। भरत श्री रामचंद्र जी को मनाने जा रहे हैं। सगुन ऐसा कह रहा है कि विरोध नहीं है। तो सोने गोह का कबूड़ा, सहसा करे पछताए बेमूड़ा। भरत स्वभाव सीलो बेनु बूझे, बड़े तान जाने बेनु जूझे। यह सुनकर निषाद राज गुह ने कहा कि बूढ़ा ठीक कह रहा है, जल्दी में बिना विचारे कोई काम करके मूर्ख लोग पछताते हैं। भरत जी का सील स्वभाव बिना समझे और बिना जाने युद्ध करने में हित की बहुत बड़ी हानि है। तो गाँव घाट भटस मिट सब ले उमरम मिल जाए, रामा ले उमरम मिल जाए। बूझ मित्र अरे मध्य गते तस सब करे आए आए। सियापति रामचंद्र पद जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय Siyaram. एतएव हे वीरो, तुम लोग इकट्ठे होकर सब घाटों को रोक लो। मैं जाकर भरत जी से मिलकर उनका भेद लेता हूं। उनका भाव मित्र का है या शत्रु का या उदासीन का, यह जानकर तब आकर वैसा उसी के अनुसार प्रबंध करूंगा। तो लख बसने सुभाए सुहाए, बैरु प्रीति नहीं दुरई दुराए। अस कहीं बैठ संजोवन लागे, कंद मूल फल खग मृग आगे। उनके सुंदर स्वभाव से मैं उनके स्नेह को पहचान लूंगा। वैर और प्रेम छिपाने से नहीं छिपते। ऐसा कहकर तो भेंट का सामान सजाने लगा। उसने कंद मूल फल पक्षी और हिरण मंगवाए। तो मीन पीन पाठी न पुराने, भरे भरे बार करा न आने। मिलन साजो सज मिलन सिधाए, मंगल मूल सगुन सो पाए। कार लोग पुरानी और मोटी पैना नामक मछलियों के भार भरकर लाए, भेंट का सामान सजाकर मिलने के लिए चले तो मंगलदायक शुभ शकुन मिले। तो देख दूर ते कहने जे मान, की न मुनि सहे दंड प्रणाम। जान राम प्रिय दीने असीसा, भरत कहे बोझा हे मुनीसा।
निषाद राज ने मुनिराज वशिष्ठ जी को देखकर अपना नाम बतलाकर तूरी से दंडवत प्रणाम किया। मुनीश्वर वशिष्ठ ने उनको राम का प्यारा जानकर आशीर्वाद दिया और भरत जी को समझाकर कहा कि यह श्री राम का मित्र है। तो राम सखा सोने संदनु त्यागा, चले उतरे उमगत अनुरागा। गाँव जाते गोनाओ सुनाई, कीन जो आरु मात महिलाई। यह श्री राम का मित्र है। इतना सुनते ही भरत जी ने रथ त्याग दिया। वे रथ से उतरकर प्रेम में उमंगते हुए चले। निषाद राज गुह ने अपना पाम, जाति और नाम सुनाकर पृथ्वी का माथा टेक कर जोहार की। करत दंडवत देखिते भरत लीन उर लाए, रामा भरत लीन उर लाए। मनो लखन सन भेंट भये, प्रेम न हृदय समाय। सियापति रामचंद्र पद जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय Siyaram. दंडवत करते देखकर भरत जी ने उठाकर उसको छाती से लगा लिया। हृदय में प्रेम समाता नहीं है, मानो स्वयं लक्ष्मण जी से भेंट हो गई हो। तो भेंट तवार तो ताए अति प्रीति, लोग से आए प्रेम के रीति। धान्य धान्य धोने मंगल मूला, सुर सराहे तेवर सही फूला। भरत जी गुह को अत्यंत प्रेम से गले लगा रहे हैं। प्रेम की रीति को सब लोग सिहा रहे हैं, ईर्ष्या पूर्वक प्रशंसा कर रहे हैं। मंगल की मूल धन्य धन्य की ध्वनि करके देवता उनकी सराहना करते हुए फूल बरसा रहे हैं। तो लोक वेद सब भाते नीचा, जासु छाह छुई ले हसीचा। ते भरे आंकलाम लगो भ्राता, मिलत पुलक परिपूरित गाता।
वे कहते हैं कि जो लोक और वेद दोनों में सब प्रकार से नीचा माना जाता है, जिसकी छाया के छू जाने से भी स्नान करना होता है, उसी निषाद से अंकवार भरकर हृदय से चिपटाकर श्री रामचंद्र जी के छोटे भाई भरत जी आनंद और प्रेम बस शरीर में पुलकावली से परिपूर्ण हो मिल रहे हैं। तो राम राम कही जे जमुहाई, ते नहीं न पाप पुंज समुझाई। यह तौ राम लाय उर्लीना, कुल समेत जगु पावन कीना। जो लोग राम राम कहकर जमाई लेते हैं, अर्थात आलस्य से भी जिनके मुंह से राम नाम का उच्चारण हो जाता है, पापों के समूह कोई भी पाप उनके सामने नहीं आते। फिर इस गोह को तो स्वयं श्री रामचंद्र जी ने हृदय से लगा लिया और कुल समेत इसे जगत पावन, जगत को पवित्र करने वाला बना दिया। करमना जल सुर सर परई, ते को कहूँ शीस नहीं धरई। उल्टा नाम जपत जगु जाना, वाल्मीकि भई ब्रह्म समाना। तो कर्म सारा कर्मनाशा नदी का जल गंगा जी में पड़ जाता है, मिल जाता है, तब कहिए उसे कौन सिर पर धारण नहीं करता। जगत जानता है कि उल्टा नाम मरा मरा जपते जपते वाल्मीकि जी ब्रह्म के समान हो गए। तो स्वपच खबर सवर खस जमन जड़, पावन कोल के रात रामा, पावन कोल के रात राम कहत पावन परम हो भुवन विख्यात। सियापति रामचंद्र पद जय, शरणम शंकर हरिओम जय जय Siyaram. मूर्ख और पामर चांडाल सवर य, खस यवन कोल और किरात भी राम नाम कहते ही परम पवित्र और त्रिभुवन में विख्यात हो जाते हैं। तो नए अचेरे जो जोग जोग चले आई, के न दीन रघुवर बड़ाई। राम नाम महिमा सुर काई, सुने सुने अवध लोक सुखुलई। इसमें कोई आश्चर्य नहीं है, युग युगांतर से यही रीति चली आ रही है। श्री रघुनाथ जी ने किसको बड़ाई नहीं दी। इस प्रकार देवता राम नाम की महिमा कह रहे हैं और उसे सुन सुनकर अयोध्या के लोग सुख पा रहे हैं। तो राम सखाए मिले भरत सप्रेमा, पूछी कुशल सुमंगल खेमा। देखे भरत कर सील सनेहु, भान साधते समय विदेहु। तो राम सखा निषाद राज से प्रेम के साथ मिलकर भरत जी ने कुशल मंगल और क्षेम पूछी। भरत जी का शील और प्रेम देखकर निषाद उस समय विदेह हो गया। प्रेम मुग्ध होकर देह की सुध भूल गया।
तो सकुच सने मोद मन वाड़ा, भरत चितवत एक टक टाड़ा। धर धीरज पद बंद बहोरी, विनय सप्रेम करत कर जोरी। उसमें मन में संकोच, प्रेम और आनंद इतना बढ़ गया कि वह खड़ा खड़ा टकटकी लगाए भरत जी को देखता रहा। फिर धीरज धरकर भरत जी के चरणों की वंदना करके प्रेम के साथ हाथ जोड़कर विनती करने लगा। तो कुशल मूल पद पंकज पेखी, मैं त्यों काल कुशल निज लेखी। अब प्रभु परम अनुग्रह तोरे, सहित कोटि कुल मंगल मोरे। हे प्रभु, कुशल के मूल आपके चरण कमलों के दर्शन कर मैंने तीनों कालों में अपना कुशल जान लिया। अब आपके परम अनुग्रह से करोड़ों कुलों पीढ़ियों सहित मेरा मंगल कल्याण हो गया। तो समुझ मोर कर तूत कुलो, प्रभु महिमा जिय जोय, रामा प्रभु महिमा जिय जोय। जो न भजय रघुबीर पद, जग विधि वंचित होय। सियापति रामचंद्र पद जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय Siyaram. मेरी करतूत और कुल को समझकर और प्रभु रामचंद्र जी की महिमा को मन में देख विचार कर, अर्थात कहां तो मैं नीच जाति और नीच कर्म करने वाला जीव, और कहां अनंत कोटि ब्रह्मांडों के स्वामी भगवान श्री राम जी, पर उन्होंने मुझ जैसे नीच को भी अपनी अहेतु की कृपावश अपना लिया। यह समझकर जो रघुवीर श्री रामचंद्र जी के चरणों का भजन नहीं करता, वो जगत में विधाता के द्वारा ठगा गया है। तो कपटी कायर कुमत को जाती, लोक वेद बाहिर सब वाती। राम कीन आपन जब ही ते, भयउ भुवन भूषण तब ही ते। तो मैं कपटी, कायर, कुबुद्धि और कुजाति हूं और लोक वेद दोनों से सब प्रकार से बाहर हूं, पर जब से श्री रामचंद्र जी ने मुझे अपनाया है तभी से मैं विश्व का भूषण हो गया। तो देख प्रीति सोने बेनय सुहाई, मिले बहोरे भरत लघुवाई। कहे निषादन जय नाम सुवानी, सादर सकल जोहारी रानी। निषाद राज की प्रीति को देखकर और सुंदर विनय सुनकर फिर भरत जी के छोटे भाई शत्रुघ्न जी उससे मिले। फिर निषाद ने अपना नाम ले लेकर सुंदर नम्र और मधुर वाणी से सब रानियों को आदर पूर्वक जोहार की। तो जाने लखन सम दे असीसा, जियहु सुखी सय लाख बरीसा। निरखिन साधु नगर नर नारी, भये सुखी जनो लखनु निहारी। रानियां उसे लक्ष्मण जी के समान समझकर आशीर्वाद देती हैं कि तुम सौ लाख वर्षों तक सुखपूर्वक जियो। नगर के स्त्री पुरुष निषाद को देखकर ऐसे सुखी हुए मानो लक्ष्मण जी को देख रहे हो। तो कहाँ है लगे ए जीवन लाहो, बैठे रामचंद्र बर बाहो। सुने निषादन जवाग बड़ाई, प्रमुदित मन लय चलऊं ले भाई। सब कहते हैं कि जीवन का लाभ तो इसी ने पाया है, जिसे कल्याण स्वरूप श्री रामचंद्र जी ने भुजाओं में बांधकर गले लगाया है। निषाद अपने भाग्य की बड़ाई सुनकर मन में परम आनंदित हो सबको अपने साथ लिवा ले चला। तो मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। अतः चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी को दबाएं और कमेंट बॉक्स में जय Siyaram लिखें। बोलो जय Siyaram.